कि हैलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों श्वागत एक फिर से आपके अपनी यूट्यूब चैनल एस एस स्टेडी दूफंड जीरो में तो दोस्तों आज हम देखेंगे केमिश्टी यानिकी रशन विध्यान के पार्ट आर्ट जो कि दोस्तों फार्ट आर्ट हमें बात करेंगे इंपोड़न थार्ट यानिकी तीश कोशन जो कि आरार वी गुरूप दी एंटीपीसी एससी पुलिश जो कि अब किसी भी कम्प्टीटिट एक जम की तायारी कर रहे हैं तो आपके लिए इंपोड़न क्लास है तो दोस्तों क्लास को बीच में मच्छुड़ें पूरा क्लास चलिए चलते हैं को सिन नमर एक देखने खास देखें किया देखेंगा जय को रासानिक है तो इस पूर्ण क्या दोस्तों क्या रहे गांग का रासानिक संग्धन है तो यहाद किया है फैस पुश्टिटु ओ थिरी डेस एक्स एच तू ओ और से नमर सी आपका रहे आइज ए याद रखिएगा चलिए अगला कोशन देखते कोशन नमर दो देखिए क्या जंग लगने पर लोहे का भार कैसा रहता है जंग लगने पर लोहे का भार कैसा रहता है तो याद रखिए बढ़ता है option number A आपका right answer आजाएगा कैसा रहता तो बढ़ जाता याद रखीगा चलिए question number 3 देखिए क्या है लोहे के सतय पर लगाया जाने वाला paint लोहे को जंग से बचाता है क्योंकि यह है क्या करता बताईए दो इस question का right answer क्या जाएगा लोहे के सतय पर लगाया जाने वाला paint लोहे को जंग से बचाता है क्योंकि यह करता है तो याद रखीए oxygen और नमी को लोहे के संपरक में आने से रोकता है याद रखीए option number D आपका right answer आजाएगा oxygen और नमी को लोहे के संपरक में आने से रोकता है ऑप्षन नमबर दी आपका राइट आंसर आ जाएगा याद रखीगा चलिए अगला खोशन देखते हैं कोस्टनमर चार देखिए क्या है जंग रही तो लोहा बनाने में प्रियुक्त महित पुर्डधांतू है क्या है इस खोशन का राइट आंसर क्या जाएगा जंग रही त लोहे का शुद्धतम रूप है तो इस पोण है पीटवा लोहा याद रखी गा चली एगला वज बदलने के लिए उसमें कौन सी धा तो मिलाई जाती है कोन सी तो मिलाते हैं तो याद कि निकल आप्शन नम्मर डी आपका राइट अंसर आजाएगा क्या लोहे को इस पाद में बदलने के लिए उसमें कौन सी धात मिलाते हैं तो निकल याद रखीगा चलिए कोशन नमर साथ देखेंगे इस्टेंलेस स्टील को बनाने के लिए लोहे के साथ कौन सी धात आजाएगा क्रोमियम ऑप्शन नमबर भी आपका राइट अंसर आजाएगा कौन सी धात उपयोग मिलाते हैं तो क्रोमियम याद रखीगा चलिए अगला कोशन देखते हैं कोशन नमर आड़ देखिए क्या स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है किस राइट अंथर के लिए कि मत्र ब बलाते हैं डिसके मत्र नमर रहें आपका रहें तो चलिया कोशन मिल्य मत्र लाइटर केंकर नौ देखिए क्या है कौन साल Imm yote प्रतियास्त है तो दूस्ती इस खोशन का रइट अंसर क्या जाएगा निUMन में से कौन सा पदार्ध्सरबादिक प्रतियास्त है तो या रही इस पात यानिकी लोहा औौक्ष नंबर भी आपका रइट हम सर आज घाएगा चलिए अगला कोशन देखें कोशन नमबर this देखिए क्या देखते हैं यसाद लेपन में लोहे पर किसकी पर चड़ाए जाती है तो दूस्तिमिए इस कोशन का राइट अन्सर आ जाएगा इसकी पर चड़ाती है यसाद लेपन में तो जहता कि आप्षण नमबर भी आपका र राइट अंसर आजाएगा किसके द्वारा की गई थी तो इस पूर्षन का राइट अंसर आजाएगा के दौर्षन नमबर भी आपका राइट अंसर आजाएगा तो याद रखिये 1766 में कबकि ये भी 1766 में याद रखियेगा चलिए अगला कोशन देखते हैं कोशन नमबर देखीगा 12 देखेंगे कौन सतत्तो सूर में सरवादिक पाया जाता है तो दुस्ति इस कोशन का राइट अंसर क्या जाएगा 13 देखिये क्या देखते हैं कौन सतत्तो ब्रह्मान में सरवादिक मात्राम है तो दुस्ति इस कोशन का राइट अंसर क्या जाएगा तो याद रखिये दूस्ति इस कोशन का राइट अंसर आजाएगा किसको भविस्का इदन कहते हैं तो हाइडोजन को ओप्शन नमर ए आपका राइट अंसर आजाएगा किसे कैते हैं विस्का इदन तो हाइडोजन को याद रखिएगा चलिए अगला कोशन देखे को शन नमर पंदरह देखिए क्या है तो यह तत्य женщlo amoli का आवस्चन का राइट अंसर और आजाएगा क्या है ओए तक तो जिसका पर्माण किर्मांग तथा पर्माण भार दोनों एक समान होता है तो जोसते इस कोशन का राइट आंसर देखी किढ़ेगा और चलिए अगला कोशन देखते हैं कोशन नमबर 17 देखें किया हार्डोजन के समस्तानिकों की संख्या कितनी है तो जुस्ति इस caution का right answer आझाक है तो याद रखेंग दूस्तव इस caution का right answer आझायकई तीन होती है option nber B आपका right answer आझायगा अगला caution देखते AO18 निमन मेंसे कौन सा hydrogen का शमस्थानिक नहीं है जुऩति इस question का right answer देखी कि कई मेंसे कौन सा hydrogen का समस्तानिक नहीं है जो कि ούμε ओज। याद रुखी है, question era चलिए अगला question देख्ड़े है, question number 19 ते Mm है नियुन में एक सथमाह बंगbike सथमस्तानिक नहीं तो इस है तेया जाएगा आपका राइडफा ऐंसर आजा एक याद रखिएगा चलिए कोशन को से नोबर सुमस्तानिक आपको आजायेगा याद रखिएगा चलिए अगला अंबर देखिए किसका समस्ता ने किया तो दूस्तों का रइट आंसर आरे तो है याद रखीएगा और भी आपका रहाइट आंशर आजाएगा चली अगला कोशन के नाब की रियक्टर में इधन का काम कौन करता तो इसकुर अनसर आ जाएगा है उत्यक्ति और देखिए इंटाकर आजाएगा चल स्टांब करने के लिए किस तत्तु प्रियों किया जाता या उप्षण नमब आपका राइट आजाएगा चलिए कोशन नमर तेज़ क्या देखते हैं निम्न मैं से सबसे भारी धातु कौन सी यह तो यहाद एक यूरेनियम ऑप्षण नमर भी आपका राइट आजाएगा चलिए अगला कोशन देखते हैं कोश्च चौबिद एक देखते हैं कोशन नमर पर पचेजी क्या मौनचाइट वालू में निम्न मैं से कौन सा खनिस्च पहता है तो त्वोसन का राइट आँसर आजाएगा तोर्य निकाल मौनाजद वालु से ऐप्षण नम्र सी आपका रॉइट आँसर आजाएगा याद रखेएगा चले रहा कोशन देखते हैं नागा नागा शागी पर अमेरिका द्वारा गिराए गए परमाण बं में किसका प्रियोग किया गया था तो पिलोटिनियम का याद रखीगा चलिए एगला कोशन देखें कोशन मत सकता है देखिए गया वह बैग्यानिक जिसने रेडियम की खोच की ती तो दूस्ती इस कोशन का रा जबंड़ डिर्ट आजएगा मेडम कियो बिमिक अप्ष्ट हो नवर आपका रहत आंसर जाएगा याद रखीगा च Middle Craft PV iv इंधानी नए पोलोनियम् की कोज की थी तो इस इस पॉशन का रायट आंसर आएक षिए पॉलोनियम् की खोज याद रहे यूर रोडीर मेड़े मेडम क्यू रिने की टी किसने मेडम क्यूरी आब abbiamo बी आपका राइट अंजर आजाएगा कब की ती तो याद रखी रहे ती और 1898 में कि भी में है इसकी खुज की थी कब 1898 में इसकी याद रखी गा चलिए अगला कॉशन देखते हैं कोशन नमबर उन्टी देखिए क्या है शूर्षेलों में प्युक्त होता है, क्या होता है, शूर्षेलों में प्युक्त होता, तो दोस्ती इस question का right answer आए, CGM क्युक्त होता, option number c आपका right answer आजाएगा, याद रिखिएगा, इसका प्यूक्त करते हैं, तो याद रिखिए ए CGM का, चलिए question number 30 देखिए, दोस्तों, last question कॉन सी थांत तो का एक और आपका रट रखाएगा याद रखिएगा तो दोस्तो वीडियो आपको प्रसंद आई होई तो दोस्तो एक कमेंट और लाइक रखे जरूब बताएगा जो भी हमारे चैनल पर नए है जो पहली बार विजिज कर रहे हैं तो दोस्तो चैनल को सब्क् आपको समय पर मिलता रहा है तो चलते हैं चलेंगे जैहिंग जैवार बंदे मात्रम